नमस्कार दोस्त, तो अगर आप सही प्राइस रेंज में मतलब कि अस्सी हज़ार के अंदर एक अच्छा लैपटॉप ढूंढ रहे हो, आपको अगर एक अच्छा लैपटॉप ख़रीदना है, चाहे वो किसी भी काम के लिए, मतलब अगर वो Gaming के लिए या फिर एडिटिंग के लिए, वीडियो एडिटिंग करना है या फिर Gaming करना है या फिर programming, कुछ भी काम अगर मतलब आपको करना है, एक अच्छा लैपटॉप आप ढूंढ रहे हो अस्सी हज़ार के अंदर, तो ये लैपटॉप आप ज़रूर बाई कर सकते हैं। मेरे तरफ से हंड्रेड परसेंट रिकमेंडेड है। ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, स्पॉन्सर्ड है होगा भी कैसे, अभी थाउजेंड सब्सक्राइबर पूरा भी नहीं हुआ। तो देखिए आप ये लैपटॉप आप आंख बंद करके ले सकते हैं, क्योंकि देखिए इसमें जो फीचर्स है, इसका इस प्राइस पॉइंट में जो ये वैल्यू दे रहा है, मार्केट में कोई लैपटॉप नहीं है जो कि आपको इतना अच्छा वैल्यू देगा। तो मेरे तरफ से फुल रिकमेंडेड है, आप ज़रूर बाई कीजिए इस लैपटॉप को। बाई करने का बाद मेरे को बताइए कि ये गलत हो गया या फिर गलत डिसीजन ले लिया। बाई करने के बाद मेरे को बताएंगे कि कैसा परफॉर्मेंस है नहीं है। अगर गलत होगा तो मेरे को दे देना, ठीक है। तो चलिए दोस्त शुरू करते हैं वीडियो को। ये जो लैपटॉप है दोस्त, इसके साथ आपको मिलता है सोलह जी बी रैम, पाँच सौ बारह जी बी का रोम मिलता है, एस एस डी। ऊपर से इसका प्रोसेसर जो है वो आई सेवन प्रोसेसर है, एच सीरीज़ का प्रोसेसर है, i7 eleven generation का। और इसका जो डिस्प्ले है I P S, I P S level display है, one forty four hertz refresh rate है। ऊपर से इसका जो मतलब मेन जो चीज़ है, इसका जो ग्राफिक्स कार्ड है एनवीडिया थर्टी सिक्सटी सिक्स जी बी। इस प्राइस रेंज में six G B Nvidia thirty sixty graphics card कोई भी लैपटॉप में नहीं आता है, ठीक है। आप सर्च करके देख लेना, अस्सी हज़ार के अंदर दूसरा कोई कंपनी अगर आपको दे रहा है थर्टी सिक्सटी तो ले लेना उसको, ठीक है। तो ये लैपटॉप का नाम है M S I Katana G F sixty six. तो चलिए आपको दिखा देते हैं, फ्लिप फ्लिपकार्ट में ये अभी सेवेंटी नाइन थाउजेंड का मिल रहा है, तो चलिए देख लेते हैं। चलिए
M S I Katana G F sixty six core i seven eleven generation processor इसमें इसके साथ मिलता है और सोलह जी बी रैम है, दो सौ पाँच सौ बारह जी बी रोम है, एस एस डी है, बहुत ही फास्ट है। सोलह जी बी रैम है जो कि आपको video editing, programming, Gaming में बहुत ही एकदम स्मूथ मक्खन की तरह काम करेगा। उसी के साथ ये विंडोज़ टेन के साथ आता है, आप देख सकते हैं। सिक्स जी बी ग्राफिक्स कार्ड है, Nvidia GeForce R T X thirty sixty. उसके बाद ये वन फोर्टी फोर हर्ट्ज मतलब डिस्प्ले है इसका, बहुत ही स्मूथ, मतलब आप Gaming, एडिटिंग या फिर programming 4k वीडियो आप बहुत ही आसानी से बहुत ही अच्छे से एडिट कर सकते हैं इसमें। और ये है M S I Katana G F sixty six. और अभी ये फ्लिपकार्ट में फ्लिपकार्ट में ऑफर चल रहा है, आप देख सकते हैं seventy nine thousand nine hundred ninety nine rupees, जो कि ऑफर लगा के और भी दो हज़ार रुपीज़ में कम में हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं इधर देखिए seventy eight thousand nine hundred ninety nine rupees में हो जाएगा। और इसका फीचर्स देखिए कितना अच्छा है, फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच का फुल एच डी डिस्प्ले है, वन फोर्टी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट है, forty five percent N T S C है और I P S level display है, ठीक है। ऊपर से ये प्री प्री इंस्टॉल्ड है, विंडोज़ टेन के साथ, ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ आता है और काफ़ी अच्छा लैपटॉप है। आई सेवन प्रोसेसर है, आप देख सकते हैं, इलेवन जनरेशन प्रोसेसर है, बहुत ही स्मूथ काम करेगा। ऊपर से इसका देखिए Nvidia GeForce R T X thirty series का, मतलब थर्टी सिक्सटी इसमें ग्राफिक्स कार्ड है, ऊपर से सिक्स जी बी है इसमें ग्राफिक्स कार्ड। और ये देखिए परफॉर्मेंस भी बहुत अच्छा है, four point six gigahertz dual core frequency का स्पीड है इसका। बहुत ही अच्छा लैपटॉप है दोस्त। अगर आपको एडिटिंग करना है और फिर programming करना है या फिर Gaming करना है, आप बहुत ही अच्छे से कर, कर सकते हैं। अगर आप देखिए दस हज़ार बीस पंद्रह हज़ार बचाने जाओगे, दूसरा कोई लैपटॉप ख़रीद लोगे तो बाद में पछताओगे। इसीलिए दस हज़ार ज़्यादा दे के ये लैपटॉप ख़रीदो और ज़्यादा अच्छा एक्सपीरियंस आप पा सकते हैं इससे। देखिए इसका परफॉर्मेंस देखिए, रेटिंग देखिए 4.5, बैटरी का थोड़ा कम है परफॉर्मेंस, लेकिन देखिए अगर आप परफॉर्मेंस के लिए ले रहे हैं तो बैटरी बैकअप अच्छा नहीं मिलेगा, ये तो मामूली सी बात है, इसको तो थोड़ा आपको कंसीडर करना ही चाहिए। तो बैटरी का उतना ध्यान मत दीजिए, आप चार्जर मतलब एक दो घंटा डेढ़ दो घंटा का भी अगर बैटरी बैकअप देता है तब भी ठीक है। अगर Gaming करना है तो आप इसको चार्जर में मतलब चार्जर प्लग इन करके गेम कर कीजिए। डिज़ाइन भी अच्छा है और डिस्प्ले भी देखिए 4.3 रेटिंग है। और देखिए इधर रेटिंग भी देखिए, overall it has a best performance if you are looking in this price range. तो इसका रेटिंग भी देख लीजिए कितना अच्छा रेटिंग है, आप देख सकते हैं। तो मेरे ख्याल से दोस्त अगर आपको Gaming Laptop चाहिए या फिर एडिटिंग या फिर programming के लिए, तो ये लैपटॉप आप आंख बंद करके ले सकते हैं। मेरे तरफ से फुल रिकमेंडेड है। ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, लेकिन मैं अपना जो भी मतलब जितना सारा लैपटॉप था सब कुछ देख के मार्केट में जो भी अवेलेबल है सबसे अच्छा मेरे को यही लगा इस प्राइस रेंज में। इतना अच्छा आपको कोई नहीं देगा, अस्सी हज़ार में इतना अच्छा लैपटॉप आपको कोई नहीं देगा, दूसरा कोई ब्रांड का आपको नहीं मिलेगा, ठीक है।
तो ये था M S I Katana G F sixty six का फुल डिटेल्स। ये लैपटॉप आप ज़रूर बाई कर सकते हैं। अगर आपको लेना है, परचेस करना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से जाके प्राइस मतलब परचेस कर सकते हैं। तो चलिए दोस्त, इसी के साथ वीडियो को ख़त्म करते हैं। आप लोग अच्छे से रहिए, अपना हेल्थ का ध्यान रखिए। तब तक के लिए बाय, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद।